यह वाला question discuss करेंगे इसमें बोल रहा है the major product of the following तो देखे जब आप N-bromo-sacinamide दखेंगे देखे दो equivalent है ना अब इसको देखके समझ जाएंगे कि benzylic bromination होता है इसमें चीक है दो equivalent है तो मतलब brominead होगा इससे brominead होता है तो अब देखे कौन सब enzylic position है अब देखे बात होती है कि आप confused हो सकते है इन दोनों में एक brominead तो यहां हो जाएगा अब यहां होने के बाद कर आप फिस देखे दो एचे यहां पे एक brominead अगर यहां होगा तो अभी भी एक hydrogen बचेगा ना आप सोच सकते कि यहां तो ब्रॉमिनेशन नहीं हो जाएगा दो इस तरे कर पोज प्रोड़क्त पर नहीं एक अगर ब्रॉमिनेशन हो चुका है ना तो फिर अगर यहां फ्री रेडिकल बनता है तो वो स्टेवन नहीं होगा ऐसे भी तो एक ही पेनी होगा अलग-अलग होगा एक बर यहां होगा एक बर यहां होगा तुसका अंसर नहीं हो जाएगा थेंक यू